अखिर क्यों गूगल को इंडिया छोड़ना पड़ेगा अंतरिक्ष में छोड़ी गई सैटलाइट अगर फेल होकर आपके घर पर गिर गई तो क्या होगा क्या आपने सोचा है ये गोल धरती अगर गोल गोल घुमना बंद कर दे तो क्या होगा और क्या आप जानते है ऐसे द जानते हैं कि येज साल में 12 महीने होते हैं लेकिन क्या आपको पता है एक ऐसे देश के बारे में जहां एक साल में 13 महीने होते हैं यह देश अफरीका में स्थित है जिसमें एक हफ्ता साथ नहीं बलकि 5 दिन का होता है और यहां का कैलेंडर दुनिया से 7 साल 3 महीने पीछे चलता है क्योंकि यहां अन्य देशों की तरह नया साल ए जन्वरी को नहीं बलकि 11 सितंबर को मनाया जाता है क्या आपको यह पता था कमेंट सेक्शन में जरूर बताना दोस्तों हम सब जानते हैं कि किसी की हत्या करना जुर्म है लेकिन क्या आप यह जानते हैं कि आत्महत्या करना भी एक जुर्म है जी हां यह सच है IPC की धारा 309 के तहत ये एक दंडनी अपराध है लेकिन क्या आप ये जानते है जापान में तो सुसाइड करने पर जुर्माना भी लगाया गया है यहाँ अगर कोई व्यक्ती ट्रेन के नीचे आकर आत्महत्या करता है तो उसके परिवार वालों या रिष्टेदारों को यात्रा में बाधा डालने के लिए फाइन देना पड़ता है जब स्टेडियम के अंदर और बाहर का माहौल धोनी के नाम से गूंज रहा था उस साल विष्व कप में महेंदर सिंह धोनी ने फाइनल में जिस बैट से हेलिकॉप्टर शॉट लगाए थे वो क्रिकेट के इतिहास का सबसे महंगा बैट है जो करीब एक करोड रुपए में बिका था अरे हम रेडबुल का एड़टाइजमेंट नहीं कर रहे हैं दरसल अपने इस टैगलाइन के कारण रेडबुल को काफी बड़ा फटका पड़ा था क्योंकि अमेरिका के बेंजामिन करेथर्स नामक एक सज्जन ने रेडबुल के खिलाफ कोर्ट में मुकदमा दायर करते हुए यह दलील पेश की कि 10 साल तक भी रेडबुल पीने के बाद उसके पंक नहीं आए वैसे टेक्निकली उस व्यक्ति की बाद भी सही थी इसलिए ही वह इस मुकदमे को जीत गया था और उसे कमपनी द्वारा जुर्माने के रूप में 93 करोड रुपे भी दिये गए थे आप समुद्र की लहरों में स्क्वेर पैटर्न को बनते हुए देखें तो जल्दी ही समुद्र का किनारा और नजारा छोड़ कर खिसक लें क्योंकि यह समुद्र में आने वाली सुनामी का संकेत हो सकता है दोस्तों क्या आप जानते हैं कि कोको कोला का वास्तविक रंग हरा है इसमें रंग और कुछ केमिकल मिलने पर यह गाड़े भूरे रंग का हो जाता है और कोका कोला के बारे में ये फैक्ट बहुत कम लोग जानते होंगे कि कोका कोला को पहले एक दवाई की तरह इस्तिमाल किया जाता था, जिसे लोग सिरदर्द और ठकान मिटाने के लिए लिया करते थे बारिश के मौसम में जहां दूसरे पक्षी अपने घोसलों की तरफ भागते हैं, वही बाज एक मातर ऐसा पक्षी होता है, जो बारिश से डर कर भागने की जगह बादलों के उपर चला जाता है, जहां बारिश का उस पर कोई असर नहीं होता, जिंदगी में हमें भी बाज की काम करता रहता है, लेकिन क्या हो अगर किसी इंसान का दिल ही ना हो तो, बिटेन की एक महिला सलवा हुसैन एक ऐसी महिला है, जिनका दिल उनके शरीर में नहीं है, लेकिन सवाल ये है कि वो आखिर जिन्दा कैसे हैं, दरसल सलवा अपने कृत्रिम दिल के सहरे जिन्दा है, जिसे वे एक बैग में अपने साथ लेकर घूमती है इस बैग में बैटरी से चलने वाला एक पंप है इलेक्ट्रिक मोटर है जो उनके दिल को चलाने का काम करता है दोस्तों क्या आप जानते हैं वेकेशन और यात्रा के लिए यूज की जाने वाली क्रूज शिप्स में एक मुर्दाघर भी होता है और इसके अंदर करीब 10 डेट बॉडिस को रखा जा सकता है है ना हैरान कर देने वाली बात क्या आपको पता है कि हर साल क्रूज जहाज पर लगभग 200 लोगों की मौत हो जाती है यानि इन 200 लोगों की क्रूज शिप्स से यात्रा करना उनके जीवन की अंतिम यात्रा साबिद होती है तो अगली बार जब आप क्रूज पर जाए तो बे जिजग जाए क्योंकि उन्होंने सारे इंतिजाम पहले से करके रखे है दोस्तों क्या आप जानते हैं दुनिया में सबसे खुशाल प्राणी कौन है हाँ एक ऐसा प्राणी जो हमेशा मुस्कुराता हुआ रहता है चाहे आप उसकी जान ही क्यों ना ले ले जैसा कि आप जानते हैं ये आप और हम इंसान तो बिलकुल नहीं हो सकते तो वो है कौन तो हम आपको बता दे दुनिया में सबसे खुशाल कौक का नामक जानवर है जिसे इंसानों का कोई भी डर नहीं है ये पश्चिमी ऑंस्ट्रेलिया के दलदली इलाकों और जंगलों में रहता है इसके चहरे पर हमेशा हसी बनी रहती है और ये दुनिया का सबसे खुश रहने वाला जानवर माना जाता है दोस्तों घर पर नेम प्लेट और गाड़ी पर नमबर प्लेट होना बहुत जरूरी है लेकिन आप घर की नेम प्लेट की तरह गाड़ी की नमबर प्लेट पर किसी भी तरह की रंगाई पुताई नहीं कर सकते हाँ दोस्तो, नंबर प्लेट के लिए कुछ चुनिंदा रंग ही डिसाइड किये गए हैं जैसे आम नागरिकों के लिए व्याइट नंबर प्लेट होती है उसी तरह भारत के राश्ट्रपती या फिर किसी राज्य के राज्य पाल की नंबर प्लेट लाल रंग की होती है ये लोग बिना लाइसेंस की ओफिशल गाडियों का इस्तेमाल करते हैं वही आप और हम बिना लाइसेंस राशन लाने भी नहीं जा सकते भेदभाव है लेकिन भाई वो राश्ट्रपती है और हम सिर्फ पती कई सारे तो वो भी नहीं है खुश नसीब जो ठहरे इंग्लैंड में एक ऐसा बगीचा है जहां से इंसान कभी वापस नहीं लोटते ये खुश नहीं बगीचा इंग्लैंड में है और इसका नाम एलनविक पॉईजन गार्डन है दोस्तों ये गार्डन दुनिया का सबसे खतरनाक गार्डन माना जाता है जिसमें करीब 700 जहरीले पौधे हैं बताया जाता है कि इन पौधों का इस्तेमाल शाही दुश्मनों को हराने के लिए किया जाता था इस खुणी गार्डन में अब तक सौ से भी ज्यादा लोगों की रहस्यमई तरीके से मौध हो चुकी है फैक्ट नबर एलेवन क्या आप जानते हैं कि मगर मच के आंसु मुहावरे का जन्म कहां से हुआ है हम बताते हैं मगर मच अपने शिकार को खाने के बाद अपने साइनूस में फ़सी हवा को बाहर निकालता है जिससे उसके आंसू आते हैं, इन आंसूं का दर्द से कोई लेना देना नहीं होता है इसी कारण से मगर मच के आंसू बहाने वाले शब्द का इस्तेमाल उन लोगों के लिए किया जाता है जो किसी बात के लिए पच्चतावा महसूस नहीं करते हैं, बलकि दुखी होने का नाटक करते हैं। क्या आप जानते हैं कि गंदगी और भूत गाह जगहों पर अपना घर बनाने वाली मकडी में अगर आग लगा दी जाए तो वह बंक की तरह ब्लास्ट हो जाएगी। 3.8 किलोमीटर प्रती घंटे की स्पीड से चलती है। इसी कारण इसका नाम गिनेस बुक अफ वर्ड रेकॉर्ड में भी दर्ज किया गया है। 4.8 दोस्तों क्या आप जानते हैं कि चांद की ही तरह दुनिया के लोगों ने मंगल ग्रह पर भी रहने के लिए अपलाई किया है। ये मानव जाती का कुछ नहीं हो सकता भाई। पहले धर्ती पे बोज बने अब बस ना चल रहा तो मंगल और चांद पे प्लॉट कटवाने जा पहुँच। पहलेगी कि बस ड्राइवर्स की हर्ताल खत्म हो। जाने से पहले ही धर्ती की सतह पर गिरकर ब्लास्ट हो जाती है। लेकिन अगर ये सैटलाइट्स किसी के घर पर गिर जाती है तो अंतरिक्ष कानून के नियमानुसार उस व्यक्ती को 74 करोड का मुआवजा दिया जाता है। अब ये मत सोचने लग जाना कि कम से कम एक को तो कैसे अपने घर पे खिंचा जाए। दोस्तों एक बार एक पादरी ने चार साल के बच्चे को डूबने से बचाया था और इन भाई साहब की ये मानवता धरती की मानवता के लिए खत्रा साबित हो गई। तो प्रित्वी पर 1100 मील प्रती घंटे की गती से हवा चलेगी। जिसमें मैदान में खड़ा व्यक्ती एक बंदूग की गोली की तरह उड़ जाएगा। इतनी तेज हवा और सुनामी से कुछ ही देर के अंदर प्रित्वी पर सब तबाह हो जाएगा। दोस्तों क्या आप जानते हैं दाढ़ी मेंस के फेस को एक अट्रैक्टिव लुक तो देती ही है लेकिन इसके साथ ही दाढ़ी तवचा से पानी को बाहर निकलने से भी रोकती है। और उम्र बढ़ने की प्रोसेस धीमी हो जाती है। इस फैक्ट के बाद बियर्डो की सेल बढ़े ना बढ़े लेकिन उम्मीद है कि हमारे वीडियोज पर लाइक और चैनल के सब्क्राइबर्स जरूर बढ़ जाएंगे। पिछले कुछ समय से इंडियन गवर्नमेंट ने गूगल पे काफी सारे रिस्ट्रिक्शन्स लगा दिये है। जैसे की सर्च इंजिन या प्ले स्टोर पर इंडियन एप्लिकेशन्स को ज्यादा प्रमोट करें। जिससे इंडियन कंपनीज को और अंतताः हमारे देश को काफी फायदा भी होगा। लेकिन गूगल को इससे भारी नुकसान उठाना पड़ सकता है। गूगल की ऑपरेटिंग सिस्टम एंड्रोइड पर अब तक हम गूगल, जीमेल, यूट्यूब जैसे अप्लिकेशन्स अनिंस्टॉल नहीं कर सकते। लेकिन भारत सरकार के मताबिक अगर गूगल ने इसे ठीक नहीं किया, तो इंडियन मार्केट में उन्हें काफी मुश्किल हो सकती है। उसी तरह भारत सरकार देश के किसी भी नागरिक का डेटा देश के बाहर नहीं भेजना चाहती। और इसी के चलते डेटा लोकलाइजेशन ये एक नई मुश्किल गूगल के सामने खड़ी हो चुकी है। और इसी लिए गूगल को इंडिया में डेटा हब्स बनाने पड़ेंगे, जिससे कि हमारे देश का डेटा देश में ही रहेगा। इसी तरह भारत सरकार ने गूगल को ऐसी एप्स और पेजस को प्रमोट करने से मना किया है, जिससे कि भारतिय युवा को खतरा हो सकता है। लेकिन हम सभी ये जानते है कि गूगल का सारा सिस्टम एड़र्टाइज पे चलता है, तो इसी के चलते भी उसे काफी नुकसान उठाना पड़ सकता है। या अपनी सर्विसेज कम कर सकता है। जिससे कि उसे कम नुकसान हो, खेर अखिर क्या होगा ये तो वक्त ही बताएगा। लेकिन आप इस बारे में क्या सोचते हैं, अगर गूगल भारत छोड़के चला गया तो क्या ये देश के लिए अच्छा होगा या बुरा। कमेंट करके जरूर बताइएगा, इंडिया की गाड़ियों से हॉर्ण क्यूं हटाया जा रहा है। साप बिना कुछ खाए कितने सालों तक जिन्दा रह सकते हैं। क्या आपको पता है कि गीली सतह पर गाये घोड़ों से भी ज्यादा तेज दोड़ सकती है। और क्या आप जानते हैं कि दुनिया का ऐसा कौन सा देश है जो इंडिपेंडेंडेंस डे नहीं मनाता है। इन सब फैक्स के बारे में जानने के लिए स्क्रीन पे दिये गए वीडियो को क्लिक करें और पुरा देखें। तो मिलते हैं जल्द ही एक और ऐसे ही अमेजिंग वीडियो के साथ तब तक के लिए स्वस्त रहिए, मस्त रहिए।